How to fix Vivo Call Baring network और सिम कार्ड एरर प्रॉब्लम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों, जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पर एक एरर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि नेटवर्क और सिम कार्ड एरर आ रहा है। ठीक है, जब मैंने दोस्तों यहाँ पर कॉल बेरिंग को ओपन किया, ठीक है, मैंने जब इस यहाँ पर सेटिंग करने की कोशिश किया है, तब जाके दोस्तों यहाँ पर मुझे ये एरर शो कर रहा है। ठीक है, अभी दोस्तों बात आती है यहाँ पर प्रॉब्लम किस वजह से हो रहा है, ठीक है, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या-क्या है, तो सब कुछ आज के इस वीडियो पर आपको जानने को मिल जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है, आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए। ठीक है, तो मैं इसको ओके करके बैक कर दे रहा हूँ यहाँ पर। तो सिंपली आप वीडियो के साथ जो है बने रहिएगा। ठीक है, जितने भी यहाँ पर सॉल्यूशन है, जितने भी इसके रीजन से, वो सब आपको पता चल जाएगा किस वजह से प्रॉब्लम आ रहा है, कैसे करके प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो वो सब जानने के लिए वीडियो को आपको देखना होगा। और साथ ही साथ यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो जाके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही साथ यदि आप ऑनलाइन से पैसा कमाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमने वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे रखा है, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को बिना देर के हुए शुरू कर लेते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो है प्रॉब्लम किस वजह से आ रहा है। तो आपको साफ-साफ वहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि, अ, नेटवर्क और सिम कार्ड एरर बता रहा है। ठीक है, तो ये जो प्रॉब्लम है आपको यह फ़ोन सर्विस से भी आ रहा है। सबसे पहली बात, फ़ोन सर्विस से आपको ये एरर आ रहा है, उसमें कॉल सेटिंग एरर भी लिखा हुआ है, कॉल सेटिंग से भी आपको एरर आ रहा है। उसके बाद नेटवर्क से भी आपको एरर आ रहा है, सिम कार्ड से भी आपको एरर आ रहा है। ठीक है, तो बहुत सारे एरर आपको यहाँ पर एक साथ दे रहा है। तो आपको कैसे कैसे सॉल्व करना है, चलिए देख लेते हैं आज के इस वीडियो पर। ठीक है, तो आपको ये तो पता चल गया कि कहाँ कहाँ से आपको एरर आ रहा है। ठीक है, आपका phone service, call setting, call bearing, तो वो सब सेम है, आपको एक जगह से सॉल्यूशन करना है। नेटवर्क और सिम कार्ड एरर बता रहा है तो उसका भी एक ही जगह से सॉल्यूशन करना है, यानी कि दो सॉल्यूशन आपको करना होगा, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर आप जाके चैनल को सब्सक्राइब करें। और चलिए शुरू करते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले दोस्तों ये जो सॉल्यूशन है, ठीक है, मैं आपको सेटिंग से बता देता हूँ क्या क्या आपको करना होगा। तो पहला जो सॉल्यूशन हम करेंगे वो है फ़ोन सर्विस, कॉल सेटिंग और कॉल बेरिंग का। उसके लिए आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करके नीचे जाना है, उसके बाद एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाना है और ऐप मैनेजर को ओपन कर लेना है। ऐप मैनेजर जैसे ओपन करोगे आपको फटक से नीचे जाके पी पर आ जाना है, यानी कि आपको फ़ोन करके एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर। ठीक है, उसको सर्च करना है, पी यहाँ पर हमें मिल जाना चाहिए। तो ये रहा दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पे, ठीक है, मैंने मार्क कर दिया है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्लिक करना है फ़ोन पे। उसके बाद दोस्तों आपको फोर्स स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप करने के बाद ओके पर क्लिक कीजिए। ओके पर क्लिक करने के बाद इंटरनल स्टोरेज पर क्लिक करके क्लियर डेटा कर दीजिएगा। ठीक है, क्लियर ऑल डेटा पर यहाँ पर ओके पर क्लिक कीजिए। ओके कर देने के बाद दोस्तों आप जो है बैक कर लीजिएगा, ठीक है। तो आपने ये कर लिया, अच्छी बात है। उसके बाद बैक कीजिए। यहाँ से दोस्तों आपका कॉल सेटिंग, फ़ोन सर्विस सबका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अभी दोस्तों नेक्स्ट में आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जाना है सिस्टम मैनेजमेंट पर, ठीक है। उसके बाद दोस्तों स्क्रॉल डाउन कर लेना है, बैकअप एंड रीसेट को ओपन करना है। आपको यहाँ पे क्लिक करना है रीसेट नेटवर्क सेटिंग, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके आपको यहाँ पर कोई एक सिम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे रीसेट सेटिंग का जो ऑप्शन यहाँ पे है नीचे में, उसमें आपको क्लिक करना है, पासवर्ड भर देना है अपने मोबाइल का, और उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पर रीसेट सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा नीचे में, ठीक है। एक बार टैप कर लीजिए, नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो जाएगा। तो दोस्तों वहाँ पे आपको बता रहा था कि नेटवर्क एरर है या तो फिर सिम एरर है, तो हमने नेटवर्क को यहाँ पर रीसेट कर दिया है। अब इसको आइए बैक करते हैं। जैसे बैक करके हम जाते हैं ऊपर में, हमें यहाँ पर दिखाई देगा dual SIM and mobile network, उसमें जाके आपको सिम जो है ओपन करना है, ठीक है। सिम ओपन कर लेना है। उसके बाद नेटवर्क मोड पे जाके एक बार नेटवर्क को स्विच कीजिए। तो नेटवर्क आप यहाँ पर कौन सा प्रीफेर करेंगे, आ, करेंगे यहाँ पर, ठीक है, कौन सा आपके एरिया में अच्छा नेटवर्क है उसी को चूज़ करें, ठीक है। तो उसको चूज़ कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर बैक करना है। बैक करने के बाद आप जाइए यहाँ पे ऑपरेटर पर। ऑपरेटर पर जाके दोस्तों आप ऑटोमेटिक या तो फिर मैनुअली नेटवर्क को इस बटन से सेलेक्ट कीजिएगा। इस बटन को बंद करते ही मैनुअली नेटवर्क आपको मिलेगा। इस बटन को सेलेक्ट करते ही ऑटोमेटिक आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा नेटवर्क में, ठीक है। तो ये आप सेटिंग को कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों देखिए जाके दोबारा से प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा, ठीक है। अभी जाके दोस्तों आप सेटिंग करके देखिए, आपको कोई भी दिक्कत, कोई भी इश्यू नहीं होगा, ठीक है। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग पर आपको कोई भी और प्रॉब्लम आ जाते हैं, कुछ अलग से प्रॉब्लम आ जाते हैं, ठीक है, तो उसके लिए दोस्तों आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। आप साथ ही साथ आप यहाँ पर दोस्तों हमें comment सेक्शन पर comment करके बता सकते हैं कि एग्जैक्ट प्रॉब्लम आपको किस तरीके से हो रहा है, ठीक है। तो हम जितना हो सके उतना मदद कर देंगे यहाँ पर। तो आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। Thanks for watching.